कियार आप देखें 28 मही को छुटी सेवंटी नाइन ने की ना इंडिया ने की ना इंडिया ने की ना कोडिया ने ने की ना इन ने की ना इन ना इंडिया ना इन इस तरीके से बाइर आए जिस तरीके से पाकिस्तान में एक पैटरन बना हुआ है बाहर आने का मेरी बात आप समझ़ रहे हैं जैसे आज हमारे शायर को बाहर लाय गया है वो एक ऐसे तरीके दे बाहर लाया जाए कि बंदेदा डंग मार दे उस ते बाद बंदा बाहर आने हमारा इन लग्या बाहर करता है अँड है तो नतरह बाहर ना शपर ने हने जा कि शांग Georginha कर रहे हैं जो दोनों भाईयों ने और जो पूरी पार्टी ने कल सारी बातचीत किया वो इमरान खान पर की है मुझे तरसाना शुरू हो गया इनके ओपर यकीन करें आप इमरान खान ने कहा था मैं इनको रूलाओंगा लेकिन यह नहीं बताया था कि इतना ज्यादा रूलाओंगा मुझे बहुत बुरा लगना शुरू हो गया, I feel bad for them कि वो बचारे सुबा उटते हैं, Imaran खान, शाम होती है, Imaran खान, मुलक से बाहर, Imaran खान, मुलक के अंदर, Imaran खान, कैबिनेट में बैटते हैं, Iwan में बैटते हैं, Imaran खान, यार एक आदमी जेल चला गया, पुल्चो उन्हों उन्तसी, लेकिन यह उसको भूली नहीं यह इतने ज्यादा परेशान है, कि हर जगह पे उसका नाम ले, बहु कर यौमे तकबीर आप मना रहे थे, उसमें आपको नाम लेना दिया था, मोसने पाकिस्तान, डॉक्टर अब्दुलकदीर खान का, आप डॉक्टर अब्दुलकदीर खान का नाम नहीं ले रहें, आप वो थाबित हो रहा है, पंजाब में जो कानून बासों मेडिया के वाले से, तो यह आप भी मोताद किस बात का, भई, मैं तो इसको दो साल से भुगत रहा हूँ, आप लोगों के लिए इनको जरूरत होगी हक्ता के इज़त के कानून की, मेरे लिए उनको जरूरत नहीं है, दो साल से यह कानून मेरे उपर लागू है, मिन्ट बाद मैं किसी ना कि लिए की हद्ध कर देता हूँ, मिन्ट बाद किसी ना कि लिए की, इसज़त जो है, मेरे विद्गा से कहते हैं, जी मजरू हो गई है, और एक भी केस थाबित नहीं करता है, एक बी, चले मैं आर एक ब बल्षम्नेंट के साथ मिमकर पाकिस्तान के गुजigmatा आता घुर करो केस हैं। का इस चालिंज कर रहा हूं. आपका हज़को जाने का इरादा है। यह जिसेस्टमीशन के साथ क्युक्त ापका बेजने का इरादा निया। यह झाले हैं, यह डोटाया बना विल्साऊशर लॉक्मान को पना गवावा पना लिया है, और भाजी के पड़े। अबासी साथ तो अबासी साथ आप अब अबर जन्सी में वापस पहुंचे रोगे मैं दिलाइन देना चाहता हूं मुझे लगता है याज जड़ साब को फैसला दे ही देना चाहिए यह सार अबार ना लटका है सावर मानिका को मार पाड़े हैं सावर मानिका को मार भी पड़े है और अगिलों ने बहुतने मार जाए है अबास इक अलग बात है वकिलों को नहीं मारना चाहिए वापन में यह आगिस्टान के जजबात है उसका एक अनोख़ाई की एस है और जितना गंट डाला गया पाकिस्तान की ओरतें इस पर बड़ी दिल बरदाश्टा है उन्होंने अगर को रियक्शन दिया है तो वे एक अलग बात है और खवाती इन कितना का मार दें किसी को गाली दे देंगी एकडियों किसी को कंडम कर ले कि मिया साथ को सक्ची महबत क्यों नहीं मिली मैंने आज मैं आपको बहले पदा दूछा दो दज़बाइस में मैंने अजबे जाना था तो मुझे गिरफ्तार कर लिया और वह रहे गिया दो जाएट में मैं हजबे जाना था मैं गए कवा उग फिर मेरा हज रह गया साथ मैं अधालत में भी का, मैंने कै foundations, ये तो चलते रहेंगे, अभी डाई दर्चन मुकद्स मैं किसी में कुछ नहीं हो सका, आइंदा भी नहीं होगा, मैं अद्धा कर के आ आ जो फिर ने म भागते हैं सर द्बारे ﷺ, आ जो किपर ललेंगे मुकद्स मुकद्स में, यही मेरा मुल पाकिस्तानियों के बाद होती है तो मेरे पास पाकिस्तानियों के बात होती है उनको भी फेस कर लूँगा धाई दर्जन किये हैं तो बाकी भी कर लेंगे इंशालला आपने अदालत को कहा है कि अगर आप मुसिन अख्तर किया नहीं उते तो शायद मुझे इतने अर्सा जेल में ना गुजारना परता है जेल में नहीं था मैं जेल जो है न वो तो वाकिंग इंडा पार्क है मैं भी जेल में बंद हुआ बीस दिन मेरा एक किलो वजन बढ़ गया था जी जी भाई अपलीज कि आपने उनकों जिक्र दिया हमें कुछ ऐसी चीज़ें भी नजर आ रही है कि जिजिस पॉलिटिक्स नदर आती है हमें तो क्या ये केस जो है खासकर मिसिंग परसंस का चाहिए इसका शिकार तो नहीं हो जाएगा देखें आप सब लोग यहां पे एकठे हुए थे एक शायर और एक सहाफी को उसके इगवा के मामले में आप सब यहां पे सिर्फ इसलिए नहीं आए कि आप इसको रिपोर्ट करना चाहते है मैं यह देख रहा था आप में जए अक्सरियत उस तरफ खड़ी थी जिस तरफ मुद्ध ही खड़ा होता है केस का कि हमें हमारा बंदा वापस चाहिए और यह आप सब के दिल की आवाज भी थी यह आवाज कोई भी सुने उसका शुक्रिया ही अदा किया जा सकता है इसके ओपर जस्टिस मुद्धिन अख्टर क्यानी साहब ने अपनी जिमेदारी अदा किया ना उन्हें कोई ऐसा काम नहीं किया कि आउट अफ दब बॉक्स जागे आउट अफ दब वे जागे उन्हें कोई चीज हमें लेकर दे दी हो जो कानून हमें वो हमारी वो नहीं बनती थी और उन्हें हमें दे दी ऐसा नहीं हुआ उन्होंने हमें कानून के मताबिक इनसाफ दिया हम उनके शुकर गुजार इसलिए ज्यादा हो रहे हैं कि यहां पे ऐसे इनसाफ मिलता नहीं है नॉर्मली जहां तक अदलिया पुलिटिसाइज हो रही है आप वो कहरें भाई वो अबसे थोड़ी हो रही है वो तो बहुत पुराना सिलसला है उमीद करते हैं कि कभी रुक जाएगा इन्शाल्ला इम्रान साथ बाई बड़ा खुशी का दिना है आपका ना भी सेल से कर गए हमद फराद शाहिद भी वापस आएगे जब ही कोई खुशी आती है एक वीडियो बड़ी वाइरल होती है आपकी हमशकल बंदा है अच्छा यार वो टैलेंट मेरे में नहीं है मैरे न बच्पन म लोग समय रहे हैं मैं हूं तो मैं बड़ा अप्रीशियेट करता हूं उसको थोड़ा सा और मेनत करें तो बिल्कुल मेरे तरह हो जाएगा जाएगा तो आप भी सोशल मीडिया यूजर है तो आज कोट में भी सोशल मीडिया की बादगा इस तरह से आज वजीर कानून ने ब आप एक लिमिट से आगे जाके इसको बैन नहीं कर पाएंगे आप चाइना की तरह और रशिया की तरह खुद कफील मुल्क नहीं है ना आपके यहां पर बादशाहत है जिन मुल्कों ने यह सारा कुछ किया है वहाँ पे यह जो जमूरी और यह जो पर्णिमेंटरी डिमॉ पर बतकर दे रहें उसके उपर यह चैक होगा और सिरुप kleinen कि कॉरिया की बाद कर तकर जिंअ ऑफ स्कार नहीं हो